आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो प्रश्न दिया हुआ है कि एक हाइड्रोजन परमाणु अपनी मूल अवस्था में दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा अवशोषित करता है और उसका कोणीय संवेग बढ़ेगा, ठीक है। तो प्रश्न कह रहा है कि अगर प्लांक स्थिरांक की वैल्यू हो h बराबर छः दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस की चौंतीस जूल सेकेंड तो उसका कोणीय संवेग कितना बढ़ेगा, तो हमें ये मान बताना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम कुछ विकल्प दिए गए हैं, तो पहला विकल्प है एक दशमलव जीरो पाँच गुणे दस की घात माइनस के चौंतीस जूल सेकेंड से, दूसरा है तीन दशमलव एक छः एक छः गुणे दस की घात माइनस चौंतीस जूल सेकेंड से, तीसरा है दो दशमलव एक एक गुणे दस की घात माइनस चौंतीस जूल सेकेंड से, और चौथा है चार दशमलव दो दो गुणे दस की घात माइनस चौंतीस जूल सेकेंड से, ठीक है। तो ये बताना है कि अगर हाइड्रोजन परमाणु अपनी मूल अवस्था से में ऊर्जा अवशोषित कर रहा है तो उसका कोणीय संवेग कितना बढ़ेगा। तो यार देखो यहाँ पे हमें दी हुई है ऊर्जा का मान दिया हुआ है दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखो जैसे ही हाइड्रोजन परमाणु दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा को अवशोषित करेगा तो इस ऊर्जा को अवशोषित करके वो क्या होगा, अपनी मूल अवस्था से प्रथम उत्तेजित अवस्था में पहुंच जाएगा, ठीक है। तो पहले जान लेते हैं कि मूल अवस्था है क्या, कौन सी मूल अवस्था है। तो देखो n बराबर एक और n बराबर दो, तो ये है n बराबर एक। तो इस अवस्था को हम लोग बोलते हैं, इस स्तर को बोलते हैं मूल ऊर्जा स्तर, ठीक है। और ये है n बराबर दो, ये है प्रथम उत्तेजित अवस्था, मतलब कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन या हाइड्रोजन परमाणु को ऊर्जा मिली और ऊर्जा जैसे ही वो मिली तो अपनी कक्षा छोड़ करके तुरंत उत्तेजित होकर दूसरी कक्षा में कूद गया। तो ये क्या होगी, इसकी पहली उत्तेजित अवस्था, ठीक है, पहली उत्तेजित ऊर्जा ऊर्जा स्तर, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है कि जैसे ही इलेक्ट्रॉन को दस दशमलव दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा मिलती, वैसे ही क्या हो रहा है, हमारा इलेक्ट्रॉन मूल ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में पहुंच जा रहा है, मतलब कि आप कह सकते हैं प्रथम उत्तेजित अवस्था में पहुंच जा रहा है, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो क्या होगा, कुछ ना कुछ तो जो है कोणीय संवेग परिवर्तन होगा, तो वही हमें देखना है, ठीक। अब देखो तो जब आ, हमारा हाइड्रोजन परमाणु किसी भी ऊर्जा स्तर में होता है तब जो आ, तब जो कोणीय संवेग होता है तो उसका सूत्र होता है L बराबर एन एच बटे टू पाई। एन क्या है, एन है ऊर्जा स्तर की संख्या, ठीक है, या हम कह सकते हैं मुख्य क्वांटम संख्या। अब देखो अगर हम निकालें पहले ऊर्जा स्तर के, तो पहले ऊर्जा स्तर के लिए कोणीय संवेग क्या होगा, तो यहाँ पर एन बराबर एक हो जाएगा, तो एक गुणे एच बटे टू पाई, ठीक है। हम लोग बहुत ही सिंपल वे में जाएंगे, जो वो तरीका हम लोग अपनाएंगे जो हम लोग कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। बस आपको खाली याद कर रखना है, केवल आपको याद रखना है इस कोणीय संवेग का सूत्र जो कि है एन एच बटे टू पाई। अब आते हैं पहले ऊर्जा स्तर में क्या होगा, कोणीय संवेग तो ये होगा एक गुणे एच बटे टू पाई। तो अब देखो यहाँ पे मान रख दो तो एच का मान क्या है, एच हमारा है प्लांक नियतांक जिसका मान होता है छः दशमलव छः दो गुणे दस की घात माइनस के चौंतीस बटे दो गुणे पाई का मान कितना होता है, तो ये होता है तीन दशमलव एक चार।
तो अब देखो, जब इसको हल करोगे तो यहाँ पर मान निकल के आएगा एक दशमलव ज़ीरो पाँच गुणे दस की घात माइनस के चौंतीस, ठीक है? तो ये मान निकल के आएगा। तो ये तो हो गया पहले ऊर्जा स्तर के लिए कोणीय संवेग। अब आते हैं दूसरे ऊर्जा स्तर के लिए। तो दूसरे ऊर्जा स्तर के लिए कोणीय संवेग क्या होगा? तो एल टू बराबर क्या होगा? अब एन की जगह आ जाएगा दो तो दो गुणे एच बटे टू पाई। तो अब देखो, अगर आप ये सीधे देखो तो एच बटे टू पाई का ही तो मान था ये। तो एच बटे टू पाई का मान था एक दशमलव ज़ीरो पाँच गुणे सेवन चौंतीस। तो क्या हम लोग इस पूरे की जगह ये मान रख सकते हैं? हम कह सकते हैं दो गुणे एल वन, ठीक है? तो एल टू बराबर क्या हो जाएगा? दो गुणे एल वन का मान कितना था? ये था एक दशमलव ज़ीरो पाँच गुणे दस की घात माइनस की चौंतीस। जब इसको हल करोगे तो एल टू का मान कितना निकल के आएगा? तो ये निकल के आएगा दो दशमलव एक ज़ीरो गुणे दस की घात माइनस की चौंतीस। तो ये हो गया दूसरे ऊर्जा स्तर के लिए कोणीय संवेग। अब हमें ये देखना है कि जब हमारा परमाणु पहले ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में गया तो कितना कोणीय संवेग में परिवर्तन आया। तो डेल्टा एल बराबर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा L two minus L one, ठीक है? एल टू का मान कितना है? तो ये दो दशमलव एक ज़ीरो गुणे दस की घात माइनस के चौंतीस माइनस के एल वन का मान कितना है? तो ये है एक दशमलव ज़ीरो पाँच गुणे दस की घात माइनस के चौंतीस। जब इसको हल करोगे तो यहाँ से जो कोणीय संवेग में जो वृद्धि होगी वो मान निकल के आएगा एक दशमलव ज़ीरो पाँच गुणे दस घात माइनस के चौंतीस। क्योंकि आप देख सकते हो कि जो हमारा चिन्ह है वो धनात्मक, इसका मतलब क्या है कि कोणीय संवेग में वृद्धि ही हुई है, घटा नहीं है कोणीय संवेग, ठीक है? तो यही है डेल्टा एल का मान क्या है, कोणीय संवेग में वृद्धि। और इसकी जो, इसका जो मात्रक वो क्या होगा, इसका मात्रक होगा जूल सेकेंड, ठीक है, जूल सेकेंड। अब देखते हैं कि हमारा कौन सा विकल्प सही है। तो हम देख सकते हैं कि हमारा पहला विकल्प बिल्कुल सही विकल्प है कि जो कोणीय संवेग बढ़ेगा वो कितना बढ़ेगा, एक दशमलव जीरो पाँच गुणे दस घात माइनस चौंतीस जूल सेकेंड से। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।